एक प्रकार की मोटर चालित वीलचेया है, जो की IIT मदरास द्वारा अनुसंधान वशोद के द्वारा बनाई गई है, जो विकलांग लोगों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होगी. यह समतल रास्तों के साथ उबर खाबर जगह पर भी आसानी से चल सकती है, एव इसकी रफ्तार 25 किलोमेटर प्रती घंटे की बताई जाती है, एक बार इसे फुल चार्ज करने पर यह 25 किलोमेटर तक चलती है, तो जानते हैं इसके बारे में ऐसी कुछ विशेश बातें. IIT मदरास, भारतिय प्रोध्योगी की संस्थान के एक शोथकरता समूह ने भारत का प्रथम स्वदेशी मोटर द्वारा चालित नियोबोल्ट वीलचेर वाहन बनाया है. विकलांग व्यक्तियों के लिए और जिन व्यक्तियों को वीलचेर से चलना पड़ता है, उनके लिए स्टार्टप के को फाउंड है. इसका प्रयोग संतल स्थान जैसे सडक इत्यादी के साथ असंतल जगहों पर उबर खाबर रास्तों पर भी आसानी से किया जा सकता है. जोट करताओं द्वारा यह बताया गया है कि नियोबोल्ट वीलचेर में लिथियम आयन बैटरी का उप देक्षा में सुविधा यूप एवं सुरक्षित लो कॉस्ट वाले मोड के साथ सशक बनाता है. इस वीलचेर को उप्योग करता वविकलांग लोगों हितू पचपन हजार रुपे की कीमत पर उपलब्द करवाने की संभावना है. इसलिए नियोबोल्ट वीलचेर का देखने को मिलता है. इस नियोबोल्ट वीलचेर को विक्सित करने में महत्वपून भूमिका इस संस्थान के सेंटर फॉर रेहबिलिटेशन रिसच और डिवाइस डिवलप्मेंट ने विक्सित किया है. वीलचेर का उप्योग करने वाले लोगों को पारम पर एक वीलचेर का उप्योग करने वाले लोग इससे तक्नीक का उप्योग करते हुए बहुत ही आसानी से अपने डैनिक कारे को कर सकेंगे, इसके साथ ही उसका लोग बड़ा स्टाइलिश है, जो उनको प्रसन्नता देगा और किसकी स्पीड भी उन्हें नए तरह का एहसास करवाएगी. तो